हेलो दोस्तों, UPSC हिंदी के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम उत्तर प्रदेश समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी जो आर ओ आर ओ का एग्ज़ाम हुआ था 2016 में, उसके क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे। एक चीज़ और देख लेंगे कि UPSC हिंदी द्वारा जो है आर ओ आर ओ के लिए बैच स्टार्ट किया गया है और जिसकी फ़ीस अभी जो वर्तमान में रखी गई है वो पाँच सौ रुपये रखी गई है। किसी भी प्रकार के इस बैच से संबंधित जानकारी के लिए आप इस नंबर पे फ़ोन कर सकते हैं और इस नंबर पे कॉल करके आप इस बैच से संबंधित कोई भी जानकारी ले सकते हैं। देखेंगे इस बैच में जो है कि GS current affairs, general Hindi, ये तीनों चीज़ें इंक्लूड हैं और ये जो कुल क्लास होगी वो 120 घंटे की पूरी क्लास कराई जाएगी। तो आगे बढ़ते हैं और आज का पहला जो प्रश्न है उसको देख लेते हैं। प्रश्न है कि निम्नलिखित सभ्यताओं का उत्तर से दक्षिण का सही क्रम कौन सा है, और इसमें हम देख लेंगे ऑप्शन। तो ए है माया, एजटेक, मुइस्का और इंका, बी है माया, मुइस्का, इंका और एजटेक, सी है एजटेक, मुइस्का, माया और इंका, और डी है एजटेक, माया, मुइस्का और इंका। तो ये सभ्यताएं दी गई हैं और इनका उत्तर से दक्षिण की ओर में सही क्रम लगाना है और इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे एजटेक, माया, मोइस्का और इनका। अब इसको जो है कि हम एक एक करके यहाँ देख लेते हैं। आ, देख लेंगे इन सभ्यताओं का क्रम उत्तर से दक्षिण की ओर यहाँ दिया गया है, एजटेक, माया, मोइस्का और इनका। अगर हम एजटेक साम्राज्य को देखें तो ये मध्य मैक्सिको में स्थित था। मैक्सिको जो है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का जो भाग है। वहीं हम माया अगर सभ्यता को देखें तो ये मध्य अमेरिका में एक ऐसे क्षेत्र में स्थित थी जो कि वर्तमान का दक्षिणी मैक्सिको है और इसके साथ साथ जो है कि युकाटन प्रायद्वीप, ग्वाटेमाला, बेलीज और उत्तरी अल सल्वाडोर से भी मिलकर ये सभ्यता यहाँ यहाँ भी फैली हुई थी। अगला हम देख लेते हैं मोइस्का सभ्यता को। तो जो मोइस्का साम्राज्य सभ्यता थी वो दक्षिणी अमेरिका के पूर्वी कोलंबिया में स्थित थी, यानी कि ये जो दो सभ्यताएं हैं एजटेक और माया, ये उत्तरी अमेरिका में थी। और वहीं अगर हम मोइस्का को देखें तो यह जो है कि दक्षिणी अमेरिका के पूर्वी कोलंबिया में ये सभ्यता स्थित थी। अब हम इनका साम्राज्य को देख लेते हैं तो इनका विस्तार जो था दक्षिण अमेरिका में पश्चिम भाग में था, जो इधर पेरू, इक्वाडोर, चिली वाला जो हिस्सा है वो इसमें शामिल था। तो इस प्रकार जो है कि इन सभ्यताओं का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम हो जाएगा, एजटेक, माया, मोइस्का और इनका, और इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देख लेंगे। अगला प्रश्न है कि ऋग्वेद है और इसमें ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन ए है स्रोतों का संकलन, ऑप्शन बी है कथाओं का संकलन, ऑप्शन सी है शब्दों का संकलन और ऑप्शन डी है युद्ध का ग्रंथ। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि स्रोतों का संकलन। देख लेंगे यहाँ जो है कि ब्राह्मण साहित्य में सबसे प्राचीन ग्रंथ जो है वो ऋग्वेद है और जिसमें जो है कि मुख्यतः स्रोतों का संकलन किया गया है। अगर ऋग्वेद में देखें तो उसमें कुल दस मंडल तथा एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं और ऋग्वेद के मंत्रों को जो है कि यज्ञों के अवसर पर देवताओं की स्तुति हेतु उच्चारित किया जाता था और इन मंत्रों का वाचन करने वाले ऋषियों को जो है होत्री या फिर होता कहा जाता था, यानी कि होता जो होते थे वो ऋग्वेद में पुरोहित होते थे। ऋग्वेद के दो ब्राह्मण ग्रंथों को देख लेते हैं तो ऐतरेय ब्राह्मण तथा कौशितकी ब्राह्मण ये ऋग्वेद के दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं। इसी के साथ साथ हम अन्य वेदों को भी यहाँ समझ लेते हैं। देखेंगे ब्राह्मण साहित्य में चार वेदों को रखा गया है। पहला हो गया ये ऋग्वेद, दूसरा है सामवेद, तीसरा हम देख लेंगे यजुर्वेद और चौथा हो जाएगा अथर्ववेद। सबसे पहले हम ऋग्वेद को देख लेंगे तो ऋग्वेद का जो उपवेद है वो आयुर्वेद है। यहाँ देखेंगे ऋग्वेद का जो उपवेद है वो आयुर्वेद है। सामवेद को समझ लेते हैं तो सामवेद से ही भारतीय संगीत का जन्म हुआ है, ठीक है। तो सामवेद को जो है कि भारतीय संगीत का जनक माना जाता है। देखेंगे अगर इसके उपवेद को, सामवेद के उपवेद जो है वो गंधर्व वेद है, गंधर्व वेद ये सामवेद का उपवेद है। और इसके जो पुरोहित होते थे उनको उद्गाता कहा जाता था। सामवेद के पुरोहित को उद, उद्गाता कहा जाता था। अगला हम देख लेते हैं यजुर्वेद को। तो यजुर्वेद में जो है यज्ञ संबंधी विधि विधान दिए गए हैं। यज्ञ संबंधी विधि विधान जो है वो यजुर्वेद में दिए गए हैं। तो यजुर्वेद को जो है कि हम दो भागों में देख सकते हैं। पहला हो जाएगा शुक्ल यजुर्वेद और दूसरा यहाँ देख सकते हैं कृष्ण यजुर्वेद। इसको दो भागों में बांटा गया है। और इसके पुरोहित को देखें तो यजुर्वेद के पुरोहित को अधर्व्यु कहा जाता था। तो यहाँ देख सकते हैं यजुर्वेद के पुरोहित को अधर्व्यु कहा जाता था। अगला हम अब इसमें देख लेंगे अथर्ववेद। तो यहाँ देख लेते हैं अथर्ववेद को। तो अथर्ववेद जो है इसमें तंत्र मंत्र वशीकरण के साक्ष्य में मिलते हैं। देखेंगे तंत्र मंत्र वशीकरण आदि के साक्ष्य इसमें मिलते हैं। अगर इसका उपवेद देखें तो इसका उपवेद जो है वो शिल्पवेद है, शिल्पवेद है और इसके पुरोहित को ब्रह्मा कहा जाता था। अथर्ववेद के पुरोहित को जो है कि ब्रह्मा कहा जाता था। तो इस प्रकार देखेंगे ऋग्वेद को, तो ऋग्वेद जो है वो स्रोतों का एक संकलन है और इसलिए इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि बुद्ध द्वारा रूपांतरित निम्न व्यक्तियों में से कौन सा अंतिम था? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है आनंद, ऑप्शन बी है वसुमित्र, ऑप्शन सी है गोशल और ऑप्शन डी है सुभद्र। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि सुभद्र। देख लेंगे यहाँ कि बुद्ध द्वारा जो है कि बौद्ध धर्म में दीक्षित अंतिम व्यक्ति जो था वो सुभद्र था, जबकि आनंद जो था उनका सर्वप्रिय शिष्य था। और आनंद के अनुरोध पर ही महात्मा बुद्ध ने जो है स्त्रियों को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था। यानी कि पहले जो है कि स्त्रियों को बौद्ध धर्म में जाने का जो है उसमें जो है कि परमिशन नहीं थी, लेकिन आनंद के अनुरोध पर जो है कि महात्मा बुद्ध ने स्त्रियों को बौद्ध धर्म में दीक्षित करना प्रारंभ किया था। देख लेते हैं महात्मा बुद्ध को। तो महात्मा बुद्ध को देख लेंगे तो महात्मा बुद्ध जो है ये बौद्ध धर्म के संस्थापक थे और इनका जन्म हम देख लेंगे। देखेंगे जन्म महात्मा बुद्ध का कब हुआ था, तो ये पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था कपिलवस्तु में। वहीं हम कुछ बौद्ध धर्म के प्रतीकों को देख लेते हैं जो बुद्ध के जीवन की घटनाओं को बताते हैं। तो कुछ प्रतीक हम यहाँ देखेंगे जो बुद्ध के जीवन की घटनाओं को यहाँ बताएंगे। देखेंगे बुद्ध के जन्म का जो प्रतीक है वो कमल व साँड़ है। देख लेंगे बुद्ध का जो जन्म का प्रतीक है वो कमल व साँड़ है। दूसरा हम इनके गृह त्याग का अगर प्रतीक देखें तो बुद्ध के गृह त्याग का जो प्रतीक था वो घोड़ा था। वहीं अगर हम इनके जब इनकी ज्ञान की प्राप्ति हुई थी उनका प्रतीक देखें तो यह जो है कि पीपल है, बोधि वृक्ष। वहीं अगला हम इनके महापरिनिर्वाण या मृत्यु को देखें, महापरिनिर्वाण या फिर मृत्यु, तो इसका जो प्रतीक है वो स्तूप है। तो ये इनके जीवन की कुछ घटनाएं हैं और ये उससे संबंधित प्रतीकों को यहाँ बताया गया है। देखेंगे उनतीस वर्ष में जो है उन्होंने अपना गृह त्याग कर दिया था और उनके गृह त्याग की जो घटना है, इनके गृह त्याग की, बुद्ध के गृह त्याग की जो घटना है उसको कहा जाता है महाभिनिष्क्रमण।
महाभिनिष्क्रमण। उसी प्रकार हम देखेंगे जब उन्होंने प्रथम उपदेश दिया था, उनका जो प्रथम उपदेश था उस घटना को जो है कि धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। उस घटना को धर्मचक्र प्रवर्तन किया जाता है। अगर बुद्ध की मृत्यु देखेंगे तो बुद्ध की मृत्यु जो है वो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा कि बुद्ध द्वारा रूपांतरित निम्न व्यक्तियों में से कौन सा अंतिम था, तो इसका ऑप्शन डी सुभद्र इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित शासकों में से किसके लिए एका ब्राह्मण प्रयुक्त हुआ है? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है पुष्यमित्र शुंग, ऑप्शन बी है खारवेल, ऑप्शन सी है गौतमीपुत्र शातकर्णी और ऑप्शन डी है सुशर्मन। तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि गौतमीपुत्र शातकर्णी। इसको देख लेंगे। यहाँ देखेंगे एका ब्राह्मण अथवा अद्वितीय ब्राह्मण जो है सातवाहन शासक जो गौतमीपुत्र शातकर्णी थे उनको जो है कि गौतमी बलश्री के नासिक अभिलेख में कहा गया है। देखेंगे गौतमीपुत्र शातकर्णी सातवाहन वंश का तेईसवां तथा सबसे महान शासक था और जिसके सैनिक विजयों की जानकारी जो प्राप्त होती है इनकी माता गौतमी बलश्री के नासिक प्रशस्ति से प्राप्त होती है। इसे ब्राह्मणों का एकमात्र रक्षक कहा गया है गौतमीपुत्र शातकर्णी को। सातवाहन वंश के विषय में हम यहाँ देख लेते हैं सातवाहन वंश को। तो सातवाहन वंश को अगर हम देखें तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो सिमुक के द्वारा की गई थी। इसका संस्थापक सिमुक था सातवाहन वंश का, इसका संस्थापक सिमुक था और इसकी जो राजधानी थी वो प्रतिष्ठान थी। इसकी राजधानी जो थी सातवाहन वंश की वो प्रतिष्ठान थी। उसी प्रकार देखेंगे इस समय के समाज को, तो सातवाहन वंश जो था उस समय जो है कि वो मातृ सत्तात्मक समाज था, लेकिन यानी कि राजाओं के नाम जो रखे जाते थे उनके नाम जो है उनकी माता के नाम पे रखे जाते थे। जैसे हम देख सकते हैं गौतमी पुत्र शातकर्णी, यानी उनकी माता का नाम गौतमी बलश्री था और उन्हीं के नाम पर जो है कि इनका भी नाम रखा गया है। लेकिन अगर हम सातवाहन राजकुल की बात करें तो ये जो था वो पितृसत्तात्मक था, यानी उत्तराधिकारी जो होता था वो वंशानुगत ही होता था, लेकिन समाज जो होता था वो मातृसत्तात्मक होता था। तो देख सकते हैं कि सातवाहन वंश का संस्थापक जो था वो सिमुक था तथा इसकी राजधानी जो थी वो प्रतिष्ठान थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका लेख मिलता है? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है जहांगीर, ऑप्शन बी है शाहजहां, ऑप्शन सी है औरंगजेब और ऑप्शन डी है दारा शिकोह।
और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि जहांगीर। देखेंगे यहाँ हरिषेण रचित प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त के विषय में जानकारी का एक प्रमुख स्रोत है, जिसमें जो है कि जहांगीर का एक लेख, अशोक की रानी कारुवाकी का एक लेख देखेंगे, जहाँ इसमें जो है कि जहांगीर का एक लेख है इस प्रशस्ति पे, वहीं जो अशोक की रानी थी कारुवाकी उनका लेख है तथा अशोक का निर्देश भी इस पर खुदा हुआ है। और यह अभिलेख जो है मूलतः कौशाम्बी में स्थापित था, जिसको अकबर के द्वारा इलाहाबाद के किले में स्थापित किया गया था और इसीलिए जो है कि प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख इसको कहते हैं। प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख के संबंध में, स्तंभ लेख के संबंध में देख लेते हैं। तो इसको जो है कि अकबर के काल में जहांगीर द्वारा जो है कि कौशाम्बी से इलाहाबाद लाया गया था, इसीलिए जो है कि इसमें अकबर व जहांगीर दोनों का उल्लेख किया गया है। और बेसिकली इसमें जो वर्णन है वो समुद्रगुप्त के विजय का वर्णन है। तो देख लेंगे इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है। देखेंगे इसमें सूची एक दी हुई है तथा सूची दो, इन इनमें से बताना है कि इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ जो है राजवंशों के नाम दिए गए हैं और दूसरी तरफ इससे संबंधित मुद्राओं के नाम दिए गए हैं। तो इसमें सबसे पहले हम देख लेंगे कुषाण, बी है गुप्त, सी है सातवाहन और डी है कलचुरी। तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी सातवाहन जो है वो स्वर्ण मुद्राओं से संबंधित नहीं है। यहाँ देख लेते हैं, देखेंगे सातवाहनों ने स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नहीं करवाया था, अपितु उसके स्थान पे जो है चांदी, तांबा, सीसा वो पोटीन यानी कांसा के सिक्कों का प्रयोग सातवाहनों के द्वारा किया गया था। इसी प्रकार हम देख लेंगे जो विकल्प जो सी है वो सुमेलित नहीं है। अगर सिक अगर शीशे का सिक्का चलाने वाला प्रथम वंश देखें तो वो सातवाहन वंश ही था। देखेंगे सिक्के का शीशे का सिक्का जो सर्वप्रथम चलाया गया था वो सातवाहनों के द्वारा ही चलाया गया था और इन सिक्कों को जो है कि रोम से मंगाया जाता था। वहीं अगर हम कुषाणों को देखें तो सर्वाधिक शुद्ध सोने के सिक्के चलवाने का श्रेय जो है वो कुषाणों को जाता है। और देखेंगे यद्यपि भारत में सर्वप्रथम जो सोने के सिक्के चलाए गए थे वो हिंद यमन के द्वारा चलाए गए थे, लेकिन सर्वाधिक शुद्ध जो सोने के सिक्के चलाए गए थे वो जो है कि कुषाणों के द्वारा ही चलाए गए थे। तो इस प्रकार देख लेंगे इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ हम गुप्त से संबंधित सिक्कों को भी देख लेते हैं, गुप्तकालीन सिक्कों को। तो गुप्तकालीन सोने के सिक्कों को जो है वो निष्क कहा जाता था। यहाँ देख लेंगे गुप्तकालीन सोने के सिक्कों को।
सोने के सिक्कों को निष्क कहा जाता था। और उसी प्रकार जो है कि चांदी के सिक्कों को रुपयक कहा जाता था, रुपयक कहा जाता था। तो यहाँ है कि गुप्तकालीन में स्वर्ण और रजत यानी सोने और चांदी के सिक्के चलाए जाते थे और सोने के सिक्कों को इसमें निष्क कहा जाता था और जो रजत यानी चांदी के सिक्कों को रुपयक कहा जाता था। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न निम्नलिखित में से किसका शिखर द्रविड़ शैली में बना हुआ है? और इसमें ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है भीतरगांव मंदिर, ऑप्शन बी है ग्वालियर का तेली मंदिर, सी है कंदरिया महादेव मंदिर और डी है औसिया मंदिर। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ग्वालियर का जो तेली मंदिर है उसका जो शिखर है वो द्रविड़ शैली में बना हुआ है। आ, देख लेंगे यहाँ कि ग्वालियर के तेली मंदिर में जो नक्काशी है, नक्काशी जो मूर्तियाँ हैं वो उत्तर भारतीय शैली में है, जबकि उसका शिखर जो है वो द्रविड़ शैली में निर्मित किया गया है। इस मंदिर की जो वास्तुशैली में हिंदू और बौद्ध दोनों वास्तुकला का मिश्रण इसमें समाहित किया गया है। और इस मंदिर का निर्माण जो कराया गया था वो गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य के सबसे प्रतापी शासक जो थे, जो मिहिर भोज हुए, उनके शासनकाल में जो है ग्वालियर के तेली मंदिर का निर्माण कराया गया था। आ, हम यहाँ देख लेते हैं मंदिर निर्माण की शैलियों को। तो मंदिर निर्माण की जो है कि तीन शैलियाँ हैं, यहाँ इसको समझ लेंगे। मंदिर निर्माण की जो है वो कुल तीन शैलियाँ हैं। पहली इसमें हम देख लेंगे नागर, दूसरी है मंदिर निर्माण की शैलियों में द्रविड़ और तीसरा इसमें हो जाएगा बेसर। ये तीनों जो है कि मंदिर निर्माण की शैलियाँ हैं, इनको एक एक करके हम समझ लेते हैं। नागर शैली जो है ये उत्तर भारत में प्रचलित है, यानी कि देख सकते हैं उत्तर भारत में। उसके उदाहरण के रूप में हम देवगढ़ का दशावतार मंदिर को देख सकते हैं। देवगढ़ का जो है कि दशावतार मंदिर इसका एक उदाहरण है। और गुप्तकालीन मंदिर भी जो है वो जो है कि नागर शैली के ही उदाहरण हैं। उसी प्रकार अगर हम द्रविड़ शैली की बात करें तो ये जो है कि बेसिकली दक्षिण भारत व दक्कन वाले क्षेत्र में है। दक्षिण भारत व दक्कन वाले क्षेत्र में ये प्रचलित है। और इसमें इसकी विशेषता जो है विशाल विमान जो है इनकी प्रमुख विशेषता है। उसी प्रकार बेसर शैली को बात करें तो ये एक मिश्रित शैली है, मिश्रित मंदिर निर्माण की शैली है। और इसमें जो है कि कुछ इसमें विशेषता द्रविड़ शैली की तथा कुछ विशेषता जो है कि नागर शैली की, दोनों के मिश्रण से जो है बेसर शैली बनी है। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि किसका शिखर द्रविड़ शैली में बना हुआ है। तो ग्वालियर का जो तेली मंदिर है उसका शिखर जो है कि द्रविड़ शैली में बना हुआ है, जबकि मंदिर जो है वो नागर शैली में निर्मित है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, कि निम्नलिखित में से कौन सी इल्तुतमिश के राज्यकाल में सल्तनत की राजधानी थी? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है आगरा, ऑप्शन बी है लाहौर, ऑप्शन सी है बदायूं और ऑप्शन डी है दिल्ली। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि दिल्ली। देखेंगे इल्तुतमिश के राज्यकाल में जो है सल्तनत की राजधानी जो थी वो दिल्ली थी। यहाँ देख लेंगे कुतुबुद्दीन ऐबक के समय सल्तनत की राजधानी जो थी वो लाहौर थी और किंतु ऐबक की मृत्यु के पश्चात जो है इल्तुतमिश ने 1210 ईस्वी में सल्तनत की राजधानी को लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित कर दिया था। और इसीलिए जो डॉक्टर आर पी त्रिपाठी हैं उन्होंने इल्तुतमिश को जो है कि दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक बताया है। कुतुबुद्दीन ऐबक को देखें तो ये गुलाम वंश के संस्थापक थे, गुलाम वंश के संस्थापक थे। और इनका अगर आ, देखेंगे 1206 से 1210 तक आ, इसका शासन था। तथा कुतुबुद्दीन ऐबक ने कभी सुल्तान की उपाधि नहीं धारण की, ये जीवन भर जो है कि सिपह सलाहकार की उपाधि इसने धारण की थी, सिपह सलाहकार की उपाधि इसने धारण की थी। तो देखेंगे कुतुबुद्दीन ऐबक जो है कि ये गुलाम वंश का संस्थापक था। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन कौन राजा मोहम्मद गोरी द्वारा चंदावर के युद्ध में पराजित किया गया था? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है पृथ्वीराज चौहान, ऑप्शन बी है जयचंद, ऑप्शन सी है कुमारपाल और ऑप्शन डी है भीम द्वितीय। तो चंदावर के युद्ध को देखेंगे तो चंदावर का युद्ध जो हुआ था वो मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच हुआ था, तो इसलिए इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि जयचंद इसका सही उत्तर हो जाएगा। देख लेंगे यहाँ, देखेंगे मोहम्मद गोरी द्वारा चंदावर के युद्ध में जो कि ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था, गहड़वाल वंश के शासक जयचंद को मोहम्मद गोरी द्वारा पराजित किया गया था। देखेंगे जयचंद गहड़वाल वंश का अंतिम शासक था जिसके दरबार में संस्कृत के महान विद्वान श्रीहर्ष रहते थे और इनके श्रीहर्ष के द्वारा जो है कि नैश नैषधचरित नामक ग्रंथ की रचना की गई थी। यहाँ हम देख लेते हैं मोहम्मद गोरी के अन्य युद्धों को भी देख लेते हैं। तो इसमें जो पहला हो जाएगा वो तराइन का प्रथम युद्ध हो जाएगा। मोहम्मद गोरी के प्रमुख युद्धों को यहाँ हम देख लेंगे। तराइन का प्रथम युद्ध, यह जो है कि गोरी वो पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ा गया था। देखेंगे गोरी वो पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ा गया था। और यह जो लड़ा गया था वो ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में लड़ा गया था। इसमें जो विजय हुई थी, इसमें जो विजयी हुआ था वो पृथ्वीराज चौहान इसमें विजयी हुआ था। और इसी प्रकार हम देख लेंगे तराइन का द्वितीय युद्ध। तराइन का द्वितीय युद्ध को देखें तो ये भी जो है कि मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज के बीच ही हुआ था, लेकिन इसमें जो है कि पृथ्वीराज की पराजय हुई थी तथा इसमें मोहम्मद गोरी विजय हुआ था। और ये किस सन में हुआ था? तो ये ग्यारह सौ बानवे में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था। उसी प्रकार हम मोहम्मद गोरी का अगला युद्ध देखें तो ये चंदावर का युद्ध था। तो चंदावर का युद्ध जो हुआ था, देख लेंगे यहाँ, जो चंदावर का युद्ध हुआ था ये ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था। और इसमें जो है मोहम्मद गोरी ने जयचंद को हराया था। ये मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच हुआ था और जयचंद की इसमें हार हुई थी। तो इसी प्रकार ये तीन युद्ध थे। पहला तराइन का प्रथम युद्ध जो कि ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था, दूसरा है इसमें तराइन का द्वितीय युद्ध जो कि ग्यारह सौ बानवे में हुआ था, और तीसरा हो जाएगा ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध जो कि मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच लड़ा गया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस परिवार ने सर्वप्रथम अकबर के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है राठौड़, ऑप्शन बी है सिसोदिया, ऑप्शन सी है कछवाहा और ऑप्शन डी है चौहान। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि कछवाहा। देख लेंगे इसको, देखेंगे कि आमेर के कछवाहा शासक भारमल अथवा बिहारीमल पहला राजपूत राजा था जिसने अकबर की अधीनता जो है कि स्वेच्छा से स्वीकार की थी तथा पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में अजमेर में मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर जो है अकबर की यात्रा के समय राजा भारमल ने उससे अपनी पुत्री हरखाबाई से विवाह का प्रस्ताव रखा था, जिसे अकबर द्वारा स्वीकार कर लिया गया था। देखेंगे हरखाबाई, इनको, इनका नाम जो है कि जोधाबाई के नाम से भी हम इनको जानते हैं तथा जो नाम प्रसिद्ध है वो जोधाबाई ही प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। इसमें हम पहला देख लेंगे। पहला है हॉकिंस, बी है टॉमस रो, सी है मनुची और डी है रॉल्फ फिंच। इनको बताना है ये भारत आने वाले विदेशी यात्री हैं और ये किस सन में आए थे, तो इनका जो है कि सही मिलान करना है। देखेंगे कूट आधारित प्रश्न है और इसमें जो है कि ए बी सी डी चार इसमें कूट दिए हुए हैं, तो इस प्रकार इसको मिलान कर लेंगे। सबसे पहले हम जो है कि कैप्टन हॉकिंस को देखेंगे, तो इसमें जो ए का सही हो जाएगा, ए का जो हो जाएगा वो हो जाएगा दूसरा। वहीं हम टॉमस रो को देखें तो इसका जो सही हो जाएगा बी, बी का हो जाएगा एक। सी को देखेंगे मनुची, तो इसका हो जाएगा, देख लीजिए इसमें सी का हो जाएगा चौथा, देख लेंगे सी का हो जाएगा चौथा और इसमें डी का जो सही हो जाएगा, डी का सही मिलान हो जाएगा तीन। तो इसी प्रकार ए का दो, बी का एक, सी का चार और डी का तीन, ये सही इसका मिलान हो जाएगा। यहाँ हम इसको देख लेंगे, देखेंगे जो हॉकिंस था, कैप्टन हॉकिंस, ये 1608 से 1611 ईस्वी में भारत आया था। उसी प्रकार हम देख लेंगे टॉमस रो को, तो ये 1615 से 1619 ईस्वी। मनुची को देखेंगे तो सोलह सोलह सौ तिरपन से 1708 और रॉल्फ फिंच को देखेंगे तो 1585 से 1586 में उन उसने जो है कि भारत की यात्रा की थी। और हम बारी बारी से जो है कि इन यात्रियों के विषय में देख लेते हैं। सबसे पहले हम कैप्टन हॉकिंस को देखते हैं। तो कैप्टन हॉकिंस जो था वो ईस्ट इंडिया कंपनी का कर्मचारी और व्यापारी था तथा इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम, देखेंगे जेम्स प्रथम का पत्र लेकर जो है कि 1608 में जो है कि भारत के सूरत पहुंचा था और यह जो है कि जहांगीर के दरबार में आया था। कैप्टन हॉकिंस जो है वो जहांगीर के दरबार में आया था। उसी प्रकार हम टॉमस रो को देख लेते हैं। तो टॉमस रो को देखें तो ये जो है कि ये भी जहांगीर के शासनकाल में भारत आया था, ये भी जहांगीर के शासनकाल में ही भारत आया था तथा यह जो है कि सोलह सौ सोलह सौ पंद्रह से सोलह सौ उन्नीस तक इसने भारत की यात्रा की थी। अगला हम मनुची को देखेंगे तो ये मात्र सोलह वर्ष की उम्र में भारत आया था। और उसी प्रकार हम रॉल्फ फिंच को देख लेंगे तो रॉल्फ फिंच जो है इसने जो है कि दक्षिण पूर्व एशिया की यात्रा करने वाले जो है कि शुरुआती ब्रिटिश यात्रियों में से रॉल्फ फिंच एक था तथा ये पंद्रह सौ पचासी से पंद्रह सौ छियासी तक इसने भारत की यात्रा की थी। तो इसका जो सही उत्तर सही हो जाएगा मिलान, उत्तर बी इसका सही हो जाएगा। देखेंगे इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है अब्दुल कादिर बदायूनी, ऑप्शन बी है अबुल फजल, ऑप्शन सी है निज़ामुद्दीन अहमद और ऑप्शन डी है शेख मुबारक। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा देखेंगे ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी अब्दुल कादिर बदायूनी। देखेंगे महाभारत का फारसी में जो अनुवाद किया गया था वो अब्दुल कादिर बदायूनी के द्वारा किया गया था। यहाँ देख लेंगे महाभारत का रज़मनामा नामक फारसी अनुवाद अकबर के समय अब्दुल कादिर बदायूनी और फैज़ी के द्वारा किया गया था। यानी जब महाभारत का फारसी में अनुवाद हुआ तो इसका नाम जो रखा गया वो रज़मनामा रखा गया। उसी प्रकार देखेंगे तो अबुल फजल ने जो है कालिया दमन कालिया दमन और पंचतंत्र का जो है कि फारसी में अनुवाद किया था। अबुल फजल को देखें तो इसकी रचनाओं में देखें तो ये जो है कि अकबरनामा की रचना अबुल फजल के द्वारा ही की गई थी। उसी प्रकार हम देखेंगे तो आईने अकबरी की भी रचना अबुल फजल के द्वारा ही की गई थी। आईने अकबरी की रचना अबुल फजल के द्वारा ही की गई थी। अबुल फजल जो था वो अकबर के नौ रत्नों में से एक था। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा कि महाभारत का फारसी में अनुवाद जो किया गया था अब्दुल कादिर बदायूनी के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला है निम्नलिखित में से किसका मकबरा भारत के बाहर स्थित है? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन है हुमायूं, ऑप्शन बी है औरंगजेब, ऑप्शन सी है जहांदर शाह और ऑप्शन डी है जहांगीर। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि जहांगीर। देख लेते हैं इसमें, देखेंगे जहांगीर की जो मृत्यु हुई थी वो 1627 ईस्वी में हुई थी और लाहौर जो कि वर्तमान में पाकिस्तान में है उसमें जो है कि इसके मकबरे का निर्माण नूर जहां द्वारा करवाया गया था। जबकि हम देख लेते हैं बारी बारी से अन्य ऑप्शन को भी। तो इसमें सबसे पहले हम देख लेंगे औरंगजेब। तो औरंगजेब का जो मकबरा है वो औरंगाबाद में है। उसी प्रकार हम जहांदर शाह को देखेंगे तो इनका जो मकबरा है वो खुसरो बाग में है और हुमायूं का जो मकबरा है वो दिल्ली में स्थित है। और इसी प्रकार जहांगीर का देखेंगे तो इसका मकबरा लाहौर पाकिस्तान में स्थित है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है कि असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना कब हुई थी? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है 1835, ऑप्शन बी है अठारह ऑप्शन सी है अठारह और ऑप्शन डी है अठारह सौ इकतालीस। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि अठारह सौ उनतालीस। देख लेंगे, देखेंगे द असम कंपनी भारत की सबसे पुरानी व्यावसायिक चाय कंपनी है और जिसकी स्थापना जो है अठारह सौ उनतालीस में पाँच लाख की पूंजी के साथ असम में की गई थी और इसका जो मुख्यालय स्थित है वो नज़ीरा असम में स्थित है। तो इसमें देखेंगे इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहब आलम बहादुर का खिताब दिया था?
और इसमें ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन ए है अजीमुल्ला, ऑप्शन बी है बिरजिस कद्र, ऑप्शन सी है बख्त खां और ऑप्शन डी है हसन खां। और इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी बख्त खां। देख लेंगे तो अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारियों में एक उपेक्षित किंतु महत्वपूर्ण नेता बख्त खान था और जिसने जो है कि दिल्ली का नेतृत्व अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में किया था और जिसने जो है कि 11 मई अठारह सौ अंठावन को मुगल सेना नायक के रूप में विद्रोह का नेतृत्व संभाला था। देखेंगे बख्त खान को जो है कि बहादुर शाह जफर जो कि मुगल बादशाह थे, उनके द्वारा जो है कि साहब आलम आलम बहादुर का खिताब प्रदान किया गया था। वहीं जुलाई अठारह सौ इक्यावन में दिल्ली में एक विद्रोह न्यायालय की स्थापना भी की गई थी, जिसका प्रधान जो बनाया गया था वो बख्त खान को ही बनाया गया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित जो है आ, कुछ प्रमुख तथ्य यहाँ देख लेते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हुई थी वो 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से जो है कि ये विद्रोह प्रारंभ हुआ था और उस समय जो है कि भारत का गवर्नर जनरल जो था वो लॉर्ड कैनिंग था। लॉर्ड कैनिंग गवर्नर जनरल था भारत का तथा इंग्लैंड का प्राइम मिनिस्टर उस समय देखेंगे, इंग्लैंड के प्रधानमंत्री जो थे वो पामस्टन थे। देखेंगे पामस्टन उस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे। और उसी प्रकार अगर विद्रोह से संबंधित जो है कि अन्य स्थानीय देख लेंगे नेतृत्व जो किया गया था, जो प्रमुख नेता थे, तो कानपुर देखेंगे किसके नेतृत्व में किया गया था ये विद्रोह, तो कानपुर जो है कि नाना साहब तथा तात्या टोपे। उसी प्रकार हम अगर लखनऊ को देखेंगे तो ये हो जाएगा बेगम हजरत महल, बेगम हजरत महल। आ, देख लेंगे इलाहाबाद में, तो इस आ, ये जो आ, इसका नेतृत्व इलाहाबाद में जो किया गया था वो लियाकत अली के द्वारा किया गया था। लियाकत अली द्वारा जो है कि इस विद्रोह का नेतृत्व जो है कि इलाहाबाद में किया गया था। वही अगर हम फैज़ाबाद को देखेंगे तो फैज़ाबाद में इसका जो नेतृत्व किया गया था वो मौलवी अहमदुल्ला द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने जो है साहब आलम बहादुर का जो खिताब दिया था वो बख्त खां को ही दिया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों को सूचियों के अंत में दिए गए कूट का सही उत्तर चुनिए। अब इसमें देख लेंगे, देख लेते हैं सूची एक और देख इसमें दिया गया है ए है पौंडीचेरी, बी है गोवा, सी है त्रावणकोर या फिर ट्रानकेबार और डी है मद्रास। और इसको जो है कि सही मिलान इसमें करना है और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे आ, हो जाएगा इसमें ए का दो यानी पौंडीचेरी का संबंध हो जाएगा फ्रेंच या फिर फ्रांसीसी से। इसमें बी का हो जाएगा तीन यानी कि पुर्तगाली जो संबंधित थे वो गोवा से। उसी प्रकार सी हो जाएगा त्रानकेबार या फिर त्रावणकोर जो था इसका सही हो जाएगा डेनिश या फिर डेंस से। और चौथा हो जाएगा मद्रास, तो मद्रास जो हो जाएगा वो डचों से संबंधित हो जाएगा। और इस प्रकार इसका सही उत्तर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ देख सकते हैं सही सुमेल इस प्रकार है, पौंडीचेरी फ्रेंच, गोवा जो है कि पुर्तगीज, ट्रानकेबार डेनिश या फिर डेंस और मद्रास जो है वो डचों से संबंधित हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और देखेंगे इसमें कथन ए दिया हुआ है कि जवाहरलाल नेहरू ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन 1932 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था। और इसका कारण ये बताया गया है कि गांधी इरविन समझौता जो कि 1931 में हुआ था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरे गोलमेज सम्मेलन 1931 में भाग लेना अंतर्निहित था। तो इस प्रकार देखेंगे नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर चुनिए और इसमें विकल्पों को देख लेंगे तो ए है, ए और आर दोनों सही हैं तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी है ए और तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। सी है ए सही है किंतु आर गलत है और डी है ए गलत है किंतु आर सही है। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी इसमें ए गलत है किंतु आर सही है। कथन कह रहा है कि जवाहरलाल नेहरू ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था। यहाँ इसको हम समझ लेते हैं। देखेंगे जवाहरलाल नेहरू ने नहीं बल्कि महात्मा गांधी ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था। देखेंगे गांधी इरविन समझौता जो कि 1931 में हुआ था, उसमें जो है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेना अंतर्निहित था। और इस प्रकार जो है कि देखेंगे कि कथन इसमें असत्य है जबकि कारण आर इसमें सत्य है। आ, देखेंगे कि जो सम्मेलन ये हुआ था दूसरा गोलमेज सम्मेलन, इस सम्मेलन में कांग्रेस की ओर से गांधी जी ने भाग लिया था और इस सम्मेलन में जो है कि सरोजनी नायडू और एनी बेसेंट ने भी भाग लिया था। इस सम्मेलन में महिलाओं का नेतृत्व जो है कि एनी बेसेंट के द्वारा किया गया था। सांप्रदायिक समस्या पर यह सम्मेलन विवाद के कारण जो है असफल रहा था। और ये एक देख लेंगे कि गांधी जी जो है वो एस एस राजपूताना नामक जहाज से द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने गए थे। देख लेते हैं गोलमेज सम्मेलन को।
यहाँ समझ लेंगे गोलमेज सम्मेलन को। तो गोलमेज सम्मेलन जो हुआ था वह जो है कि अंग्रेज सरकार द्वारा भारत में संवैधानिक सुधारों पर चर्चा के लिए 1930 से 1932 1930 से 1932 के बीच जो है तीन गोलमेज सम्मेलन कराए गए थे। एक श्रृंखला के तहत जो है ये तीनों गोलमेज सम्मेलन कराए गए थे। पहला जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था वह जो है कि 22 नवंबर 1930 से 22 नवंबर 1930 से प्रारंभ हुआ था तथा यह जो है कि 13 जनवरी 1931 तक हुआ था। इसमें हम दूसरा अगर गोलमेज सम्मेलन देखें, जो सेकेंड गोलमेज सम्मेलन हुआ था, ये 7 सितंबर 1931 से प्रारंभ हुआ था और जो है कि इसमें महात्मा गांधी द्वारा हिस्सा लिया गया था। वहीं हम अगर तीसरा गोलमेज सम्मेलन देख लेंगे, जो थर्ड गोलमेज सम्मेलन हुआ था, ये 17 नवंबर 1932 से जो है कि 24 दिसंबर 1932 तक चला था। इसी प्रकार जो है कि देखेंगे तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे तथा गांधी जी द्वारा जो है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया गया था। इस प्रकार जो है कि इसमें जो कथन दिया हुआ है वो गलत है तथा इसमें कारण सही है, यानी कि जवाहरलाल नेहरू ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व नहीं किया था, बल्कि जो है महात्मा गांधी द्वारा इसका प्रतिनिधित्व किया गया था। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के अंत में दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। देखेंगे इसमें तो सूची एक में जो है क्रांतिकारियों के नाम एक एक तरफ दिए हुए हैं और दूसरी तरफ जो है कि इनसे संबंधित स्थानों के नाम दिए हुए हैं। ऑप्शन देख लेते हैं इसमें। ऑप्शन ए है नाना साहेब, ऑप्शन बी है नवाब हामिद अली खान, सी है मौलवी अहमदुल्ला और डी है मनीराम दीवान। तो देखेंगे ये जो है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित क्रांतिकारियों के नाम हैं और उन्होंने जो है कि किस स्थान पर नेतृत्व अपना किया था, यहाँ जो है कि उन स्थानों के नाम है, इनको सही मिलान करना है। नीचे इससे संबंधित कूट दिया हुआ है और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे नाना साहब जो थे वो कानपुर से संबंधित थे तो इसमें हो जाएगा ए का दो। दूसरा इसमें नवाब हामिद अली खान, तो नवाब नवाब हामिद अली खान जो थे वो दिल्ली से संबंधित थे, तो इसका जो हो जाएगा बी का एक। सी है मौलवी अहमदुल्ला, तो मौलवी अहमदुल्ला जो है वो लखनऊ से संबंधित हैं, तो देखेंगे तीन। और मनीराम दीवान ये जो है कि असम में इन्होंने अपना नेतृत्व किया था। तो इस प्रकार देख लेंगे ए का दो, बी का एक, सी का तीन और डी का चार।
ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। यहाँ देख लेंगे, नाना साहेब कानपुर, नवाब हामिद अली खां दिल्ली, मौलवी अहमदुल्ला लखनऊ और मनीराम दीवान असम। देखेंगे मौलवी अहमदुल्ला जो थे वो अहमदुल्ला खान जो थे वो उत्तर प्रदेश के महत्वपूर्ण क्रांतिकारी थे, जिन्होंने लखनऊ एवं फैजाबाद दोनों स्थलों पर क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था। देखेंगे लखनऊ में जो है कि बेगम हजरत महल आ, महल द्वारा जो है कि इसका जो है कि नेतृत्व भी किया गया था। और मैं मौलवी अहमदुल्ला हैं, उन्होंने लखनऊ तथा फैजाबाद दोनों स्थलों पर क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था। ब्रिटिश सरकार द्वारा जो है कि इनको पकड़ने के लिए पचास हज़ार इनाम देने की घोषणा की गई थी तथा जगन्नाथ सिंह द्वारा इन विश्वासघात करके इन्हें मार डाला गया था। देखेंगे मौलवी अहमदुल्ला को तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का इनको लाइट हाउस भी कहा जाता है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है कि निम्नलिखित विवरण पर विचार कीजिए और इसमें देखेंगे दिया है कि अठारह सौ तिरपन में जन्मे ये पश्चिम भारत के पारस थे। ये इंडियन स्पेक्टेटर तथा वॉइस ऑफ इंडिया के संपादक थे। ये समाज सुधारक थे और सम्मति आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे के पक्ष में प्रमुख संघर्ष करता थे। बताना है ये किसके विषय में ये जो है कि उपयुक्त पैराग्राफ कहा गया है। और देख लेंगे इसमें ऑप्शन तो है ए दादा भाई नौरोजी, बी है बी एम मालाबारी, सी है वी पी वाडिया और डी है नौरोजी परदौन जी। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी बी एम मालाबारी। ये कथन जो कहा गया है वो बी एम बी एम मालाबारी के संदर्भ में ये कथन कहा गया है। यहाँ हम देख लेंगे, देखेंगे बी एम मालाबारी जो थे एक समाज सुधारक थे और जिन्होंने जो है कि Indian Spectator Voice of India नामक पत्र का इन्होंने संपादन किया था तथा वे सम्मति आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे के प्रबल पक्षधर थे। और देखेंगे अगर सम्मति आयु अधिनियम ये क्या था तो इस अधिनियम के द्वारा जो है कि लड़कियों के विवाह की न्यूनतम आयु बारह वर्ष कर दी गई थी तथा बाल गंगाधर तिलक द्वारा जो है इस अधिनियम का विरोध किया गया था। देखेंगे बहरामजी मेरामजी मालाबारी का जन्म जो है वो 18 मई अठारह सौ तिरपन को गुजरात में हुआ था और इंडियन स्पेक्टेटर का विलय वॉइस ऑफ इंडिया में कर दिया गया था और इसका संपादन जो है अठारह सौ तिरासी से मालाबारी ने दादा भाई नौरोजी और विलियम वेडरबर्न के साथ मिलकर किया था। अब हम देख लेते हैं दादा भाई नौरोजी को। तो दादा भाई नौरोजी को देखेंगे तो अठारह सौ छियासी व उन्नीस सौ छः में ये कांग्रेस के अध्यक्ष रहे थे। अठारह सौ छियासी और 1906 जब कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था तो ये उसके अध्यक्ष रहे थे। इनको जो है कि grand old man of India भी कहा जाता है। और इसके इसी प्रकार जो है कि एक साप्ताहिक पत्रिका रफ्त गोफ्तार, रफ्त गुफ्तार जो कि एक साप्ताहिक पत्रिका थी, उसका प्रकाशन जो है वो दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही किया गया था। उसी प्रकार हम देखेंगे अठारह सौ सड़सठ, तो अठारह सौ सड़सठ में जो है कि ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का गठन इनके द्वारा किया गया था। देखेंगे ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का गठन दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था तथा poverty and un British rule in India नामक पुस्तक की रचना भी दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही की गई थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि अगस्त 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है C R Das, option B है मोतीलाल नेहरू, ऑप्शन सी है जय एम आर जयकर और ऑप्शन डी है विट्ठल भाई पटेल। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यानी अगस्त 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष जो थे वो विट्ठल भाई पटेल थे। देख लेंगे यहाँ, आ, देखेंगे आ, अगस्त 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल के जो बड़े भाई थे विट्ठल भाई पटेल वो थे। और उल्लेखनीय है कि विट्ठल भाई पटेल ने जो है कि 1919 का जो रोलेट सत्याग्रह तथा हुआ था तथा जो 1920 का जो असहयोग आंदोलन था उसमें उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उसी प्रकार हम देखेंगे कि विट्ठल भाई पटेल ने जो है कि 1923 ईस्वी में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू के सहयोग से स्वराज पार्टी की स्थापना भी की थी। देखेंगे 1923 में इनका चुनाव जो है केंद्रीय विधानसभा में इनको चुना गया था। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित संस्थाओं पर विचार कीजिए और इन संस्थाओं को देख लेंगे। इसमें पहला जो है कि बंग भाषा प्रकाशिका सभा, दूसरा है लैंड होल्डर सोसाइटी, तीसरा है बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी और डी है इंडियन लीग। इन संस्थाओं की स्थापना वर्ष के सही कालानुक्रम के में निम्नलिखित कूट से चुनिए। देखेंगे इसको सही कालानुक्रम में लगाना है और इसमें ए है एक दो तीन और चार, बी है एक तीन दो और चार, सी है दो एक तीन चार और डी है दो तीन चार और एक। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि एक दो तीन और चार सही कालानुक्रम यही हो जाएगा। सबसे पहले हम देखेंगे बन बंग भाषा प्रकाशिका सभा। तो इसका जो इसकी स्थापना जो की गई थी देख लेंगे, बंग भाषा प्रकाशिका सभा इसकी स्थापना जो की गई थी वो राजा राममोहन राय के द्वारा की गई थी अठारह सौ तीस में।
दूसरा हम देख लेंगे लैंड होल्डर सोसाइटी को। तो लैंड होल्डर सोसाइटी जो है इसकी स्थापना जो है कि द्वारका नाथ टैगोर के द्वारा की गई थी। देख लेंगे यहाँ द्वारका नाथ टैगोर के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। उसी प्रकार हम यहाँ देख लेते हैं इंडियन लीग। तो इंडियन लीग की स्थापना जो है कि शिशिर कुमार घोष के द्वारा की गई थी। यहाँ इसको देख सकते हैं कि प्रश्न में उल्लिखित संस्था संस्थानों और उनके संगत स्थापना क्रम इस प्रकार है। सबसे पहले बंग भाषा प्रकाशिका सभा है, स्थापना जो की गई है वो 1836 में की गई है और इसकी स्थापना जो की गई है वो राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई है। दूसरा है लैंड होल्डर सोसाइटी, इसकी स्थापना जो की गई थी वो 1838 में की गई थी तथा द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। तीसरा हम देख लेंगे बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी, इसकी स्थापना अठारह में की गई थी। और चौथा है इंडियन लीग और इसकी स्थापना जो है 1875 में शिशिर कुमार घोष के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। शिशिर कुमार घोष के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। तो इस प्रकार ये जो है कि सही है एक दो तीन और चार, यानी ऑप्शन नंबर इसका जो ए है वो सही हो जाएगा, यानी 1836, 1838, 1843 और 1875। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है, और इसमें हम देख लेंगे ए है इसमें वी डी सावरकर। प्रश्न कह रहा है कौन सा सही सुमेलित नहीं है, और इसमें हम देख लेंगे ए है वी डी सावरकर, बी है आर सी मजुमदार, सी है राधा कमल मुखर्जी और डी है एस पी चौधरी। तो इसमें प्रश्न कह रहा है कि इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी राधा कमल मुखर्जी। देख लेंगे यहाँ, देखेंगे राधा कमल मुखर्जी जो है वो अवध इन रिवोल्ट जो कि अठारह से अठारह तक चला था उससे संबंधित नहीं है, क्योंकि अवध अवध इन रिवोल्ट पुस्तक के लेखक जो हैं वो रुद्रांशु मुखर्जी हैं, न कि राधा कमल मुखर्जी। और शेष विकल्प जो है वो इसमें सही सुमेलित है। इसमें शेष विकल्प को देखेंगे तो ये सही सुमेलित है, यानी वी डी सावरकर द्वारा the Indian war of independence की रचना की गई थी, R C Majumdar the sepoy mutiny and revolt of 1857, वहीं डी है S B Chaudhuri the Indian mutinies अठारह सौ eighteen fifty seven to eighteen fifty nine, ये जो है कि एस बी चौधरी द्वारा इसकी रचना की गई थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं।
अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित प्रांतों पर विचार कीजिए और उन प्रांतों को पहचानिए जहां 1937 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मंत्रिमंडल नहीं बना था। और इसमें हम सबसे पहले देख लेंगे मध्य प्रदेश, दूसरा है उड़ीसा, तीसरा है बंगाल और चौथा है पंजाब। प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित कूट से सही उत्तर चुनिए। ए है एक और दो, बी है तीन और चार, सी है दो और तीन और डी है एक और चार। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि तीन और चार, यानी पंजाब और बंगाल। आ, देख लेंगे इसको। तो भारत शासन अधिनियम 1935 के प्रावधानों के अनुसार संपन्न चुनाव में भारतीय रा, राष्ट्रीय कांग्रेस के छह प्रांतों देखेंगे मद्रास, बम्बई, मध्य प्रांत, उड़ीसा, बिहार और संयुक्त प्रांत में जो है कि बहुमत से मंत्रिमंडल का गठन किया गया था, जबकि पश्चिमोत्तर प्रांत तथा असम में जो है कांग्रेस ने अन्य सहयोगियों के साथ मिलकर मंत्रिमंडल का गठन किया था। लेकिन केवल पंजाब, बंगाल और सिंध में जो है कि कांग्रेस की सरकार नहीं बन पाई थी। और देखेंगे कि पंजाब में जो है कि मुस्लिम लीग व यूनियनिस्टिक पार्टी, जबकि बंगाल में देखेंगे कृषक प्रजा पार्टी वो मुस्लिम लीग की संयुक्त सरकार बनी थी। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, यानी कि पंजाब बंगाल में जो है कि उन्नीस सौ सैंतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मंत्रिमंडल नहीं बना था और इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत वन क्षेत्र है? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है मणिपुर, ऑप्शन बी है मेघालय, ऑप्शन सी है मिजोरम और ऑप्शन डी है नागालैंड। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि मिजोरम। इसको देख लेंगे। देखेंगे वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी से जो है भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट को द्विवार्षिक रूप में भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा प्रकाशित किया जाता है। यानी जो है कि भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट है, हर दो वर्ष पे इसका प्रकाशन किया जाता है। देखेंगे I S F R India state of forest report 2019 श्रृंखला की सोलहवीं रिपोर्ट है और इसके संबंध में जो है देखेंगे कि मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर और नागालैंड ये क्रमशः जो है कि भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत दर्शाते हैं। लेकिन अभी देखेंगे तो अभी जो है कि वन स्थिति की जो सत्रहवीं रिपोर्ट है वो जारी की जा चुकी है 2021 में और इसमें भी जो है कि सर्वाधिक वन प्रतिशतता वाले राज्यों का प्रतिशत का क्रम सेम यही हो जाएगा, यानी कि सत्रहवीं जो रिपोर्ट है ये सोलहवीं रिपोर्ट के अनुसार है मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर और नागालैंड, और सेम यही क्रम जो सत्रहवीं रिपोर्ट आई है भारतीय वन सर्वेक्षण की, तो सेम यही क्रम जो है कि सत्रहवीं रिपोर्ट में भी दिया गया है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि अपनी पुस्तक इंट्रोड्यूसिंग कल्चरल ज्योग्राफी में जे स्पेंसर एवं डब्ल्यू एल थॉमस ने विश्व को कितने सांस्कृतिक विश्व में विभाजित किया गया किया है। और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है नौ, बी है दस, सी है ग्यारह और डी है बारह। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ग्यारह। देख लेंगे यहाँ अपनी पुस्तक इंट्रोड्यूसिंग कल्चरल ज्योग्राफी में जे स्पेंसर एवं डब्ल्यू एल थॉमस ने जो है विश्व को कुल ग्यारह सांस्कृतिक क्षेत्रों में विभाजित किया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है कि पर्यावरण मंत्रालय द्वारा जारी किए गए Indian state of forest report 2015 के अनुसार भारत में पूरे भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत क्षेत्र वनों और पेड़ों से आच्छादित है। और इसमें हम देख लेंगे ए बाईस दशमलव चार आठ, बी है तेईस दशमलव शून्य शून्य प्रतिशत, सी है चौबीस दशमलव एक छः प्रतिशत और डी है चौबीस दशमलव चार आठ प्रतिशत। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी चौबीस दशमलव एक छः प्रतिशत। यहाँ देखेंगे Indian state of forest report 2015 के अनुसार जो है भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का चौबीस दशमलव सोलह प्रतिशत क्षेत्र वनों एवं पेड़ों से आच्छादित था। जबकि अगर हम देखेंगे I S F R 2019 की जो सोलहवीं रिपोर्ट आई थी उसके अनुसार जो है कि वर्तमान में देश उसके अनुसार जो है देश का कुल वन और वृक्ष का आच्छादन जो था वो अस्सी दशमलव सात तीन मिलियन हेक्टेयर था, जो देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत था। अभी जो है कि सत्रहवीं वन स्थिति रिपोर्ट जारी कर दी गई है और 2021 में जो है कि भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का जो है चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत क्षेत्र वनों और पेड़ों से आच्छादित है। तो वर्तमान में जो हो जाएगा वो चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत हो जाएगा। वहीं 2015 की बात करें state Indian state of forest report जो 2015 आई थी उसके अनुसार चौबीस दशमलव एक छः प्रतिशत। वहीं अगर हम 2019 में जो सोलहवीं रिपोर्ट जारी की गई थी उसके अनुसार यह जो प्रतिशत था जो वो चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत था और ये वर्तमान में जो है चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत सत्रहवीं रिपोर्ट के अनुसार है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। देखेंगे एक तरफ इसमें जो है कि फसलों के नाम दिए हुए हैं और दूसरी तरफ जो है कि इनकी प्रजाति दी हुई है और प्रश्न कह रहा है इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। और इसमें हम देख लेते हैं सबसे पहले इसमें ए है धान, बी है गेहूं, सी है अरहर और डी है मटर। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी गेहूं।
यहाँ देख लेते हैं गोविंद और शुष्क सम्राट जो हैं, ये शुष्क सम्राट दिया हुआ है, तो उसी प्रकार देख लेंगे गोविंद और शुष्क सम्राट जो हैं वो धान की एक प्रजाति हैं, जबकि पारस अरहर की और प्रकाश जो है वो मटर की प्रजाति है। तो यहाँ देख लेंगे, यहाँ गोविंद और शुष्क सम्राट जो है ये धान की प्रजाति हैं, यानी कि शुष्क सम्राट जो है वो गेहूं की प्रजाति नहीं है। और अरहर को देख लेंगे, पारस जो है कि अरहर की तथा प्रकाश जो है वो मटर की एक प्रजाति है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है निम्नलिखित में से किस जिले में मार मृदा पाई जाती है? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है कानपुर, बी है प्रतापगढ़, सी है सीतापुर और डी है झांसी। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि झांसी। इसको देख लेंगे। आ, देखेंगे कि मार मृदा जो है वो बुंदे, बुंदेलखंड क्षेत्र के झांसी, ललितपुर, बांदा आदि जिलों में पाई जाती है। और उल्लेखनीय है कि काली मिट्टी के दो प्रकार होते हैं, एक कांवड़ मृदा और दूसरी जो है कि मार मृदा। यानी जो मार मृदा है वो जो काली मिट्टी या फिर जो रेगर मृदी है, मृदा है, मिट्टी है, उसके प्रकार में, प्रकारों में से एक है। देखेंगे मार मृदा गेहूं व कपास के लिए उपयुक्त होती है। तो इस प्रकार देख लेंगे इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी झांसी जिले में जो है कि मार मृदा पाई जाती है। अगला है कि भारत में फसलों की बुआई के अंतर्गत शुद्ध क्षेत्रफल है लगभग, और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है बारह करोड़ हेक्टेयर, बी है सोलह करोड़ हेक्टेयर, इसमें सी है चौदह करोड़ हेक्टेयर और डी है सत्रह करोड़ हेक्टेयर। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि चौदह करोड़ हेक्टेयर। यहाँ देख लेंगे कि भारत में फसलों की बुआई के अंतर्गत शुद्ध, शुद्ध क्षेत्रफल है लगभग चौदह करोड़ हेक्टेयर। और उल्लेखनीय है कि बुआई के अंतर्गत शुद्ध क्षेत्र से तात्पर्य जो है वो फसलों और बागीचों के साथ बोए गए कुल क्षेत्रफल से इसका तात्पर्य है, यानी जो शुद्ध क्षेत्र से तात्पर्य है वो फसलों और बगीचों के साथ बोए गए कुल क्षेत्र से होता है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी भारत में फसलों की बुआई के अंतर्गत शुद्ध क्षेत्रफल लगभग चौदह करोड़ हेक्टेयर का है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है निम्नलिखित में से किस कण का व्यास 0.002 मिलीमीटर से कम होता है? और इसमें हम देख लेंगे, ए है मृत्तिका, बी है गाद, सी है महीन बालू और डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। और देख लेंगे इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि मृत्तिका। इसको यहाँ देख लेंगे, देखेंगे प्रश्न में उल्लिखित कण और उनके व्यास निम्नवत हैं। और इसमें हम देख लेते हैं मृत्तिका, तो मृत्तिका तो का जो व्यास है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो दो एम एम से कम है। उसी प्रकार अगर हम गाद को देखेंगे तो इसका व्यास जो है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो दो मिलीमीटर से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स मिलीमीटर के मध्य है। और महीन बालू को देख लें तो इसका जो है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स मिलीमीटर से ज़ीरो पॉइंट टू पॉइंट ज़ीरो मिलीमीटर के मध्य इसका व्यास है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि आ, किस कण का व्यास जो है कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो दो मिलीमीटर से कम होता है, तो इसका ऑप्शन जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। आज की क्लास में इतना ही। आ, अगले प्रश्न आगे की क्लास में डिस्कस किए जाएंगे। यहाँ एक चीज़ और ध्यान देंगे कि UPSC hindi द्वारा जो है आर ओ आर ओ के लिए जो बैच चलाया गया है आ, उसमें जो है जिसकी फ़ीस जो है कि पाँच सौ रुपये रखी गई है, इसमें जो है कि टेस्ट सीरीज़ इंक्लूड नहीं है, यानी कि टेस्ट सीरीज़ अभी जो है कि स्टार्ट नहीं की गई है। और टेस्ट सीरीज़ जो है कि अक्टूबर लास्ट तक इसको इस इस आर ओ आर ओ की टेस्ट सीरीज़ को स्टार्ट करने की संभावना है। तो देख लेंगे, यानी कि ये जो फ़ीस रखी गई है R O R O U P S C Hindi द्वारा जो स्टार्ट किया गया है बैच, जिसकी फ़ीस 500 रखी गई है, उसमें जो है कि टेस्ट सीरीज़ इंक्लूड नहीं है, यानी टेस्ट सीरीज़ अभी शुरू नहीं की गई है। Thank you.